हाय, मैं हूं मोहित, आप देख रहे हैं Technical Vats. तो दोस्तों, जब इंडिया में Xiaomi 11 Lite NE 5G का आठ एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट को लॉन्च किया गया था, तब इस फ़ोन का प्राइस रखा गया था इंडिया में उनतीस हज़ार रुपये। लेकिन दोस्तों, अभी आप लोग इस फ़ोन को बाय कर सकते हो मात्र साढ़े उन्नीस हज़ार रुपये में। मतलब कि दोस्तों, अभी आप लोग इस फ़ोन को बाय करते हो तो आप सभी को टोटल साढ़े नौ हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों, मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि इसका छः जी बी वाले मॉडल में कोई भी डिस्काउंट नहीं मिलेगा। आप सभी को इसका आठ एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट को ही बाय करना है तो ही आप सभी को टोटल साढ़े नौ हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिलने वाला है। तो दोस्तों, अगर आप सभी को पूरी जानकारी चाहिए इस फ़ोन पर आप सभी को कब से कब तक डिस्काउंट मिलेगा, कैसे डिस्काउंट मिलेगा, क्या आप सभी को इस फ़ोन को बाय करना चाहिए या फिर बाय नहीं करना चाहिए, मैं सारा कुछ बताने वाला हूं इसी वीडियो में। तो आप सभी को यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। और हाँ, जिसको इस फ़ोन को बाय करना है तो आप लोग मेरे लिंक से बाय कर सकते हो, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और साथ में Telegram Channel का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और आप लोग मेरा Telegram Channel को ज्वाइन करते हो तो वहाँ पर मैं आप सभी को सेल के बारे में यूट्यूब से भी पहले जानकारी देता रहता हूँ। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो को हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो आइए सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ कि आप सभी को Xiaomi 11 Lite NE 5G phone में कब से लेकर कब तक डिस्काउंट मिलने वाला है। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दिया गया है अमेजॉन पर हम सभी को इस फ़ोन पर कब से कब तक डिस्काउंट मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों, मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूं कि अगर आप लोग कार्ड ऑफर जाके चेक करोगे तो हम सभी को कार्ड पर 30 नवंबर तक ऑफर मिलने वाला है। तो आप लोग ये मान के चल सकते हो कि हम सभी को इस फ़ोन पर 30 नवंबर तक ऑफर मिलने वाला है साढ़े नौ हज़ार वाला। और साथ में आप सभी को मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि इस फ़ोन पर हम सभी को ऑफर कभी भी मिलना बंद हो सकता है, क्योंकि सेल में ऐसा होते रहता है। फिर बाद में इस वीडियो को आप लोग देखोगे तो मुझे ही गाली दोगे कमेंट में। तो इसलिए जिसको भी बाय करना है तो आप लोग अभी बाय कर सकते हो, अभी आप सभी के लिए बेस्ट मौका होने वाली है। तो आइए दोस्तों, अब मैं बात कर लेता हूँ इस फ़ोन पर आप सभी को कैसे ऑफर देखने को मिलेगा। देखिए, सबसे पहले आप लोग इस फ़ोन को बाय करना चाहते हो तो सीओडी में आप सभी को टोटल साढ़े चार हज़ार रुपये का ऑफ दिया गया है। तो सीओडी में आप लोग इस फ़ोन को बाय कर सकते हो मात्र पच्चीस हज़ार रुपये में। सीओडी में आप सभी को चार हज़ार रुपये का और डिस्काउंट मिलने वाला है, मतलब कि चार हज़ार का और नहीं, चार हज़ार का डिस्काउंट मिलना स्टार्ट हो चुका है। हाँ, अगर आप लोग यहाँ पर कोई भी बैंक का कार्ड लगाते हो, आपके पास कोई भी बैंक का कार्ड है, बैंक ऑफ इंडिया का है, एच डी एफ सी का है, बैंक ऑफ बड़ौदा का है, एक्सिस का है, एच डी एफ सी का है, आई सी आई सी आई बैंक का है, कोई भी बैंक का कार्ड है तो आप सभी को ऑनलाइन कार्ड पर फ्लैट चार हज़ार रुपये का ऑफ दिया जाएगा। मतलब कि देखिए, सीओडी में ऑलरेडी चार हज़ार रुपये का ऑफ है, अगर आप लोग कार्ड लगाते हो तो आप सभी को और चार हज़ार रुपये का ऑफ दिया जाएगा। मतलब कि कोई भी बैंक का कार्ड लगा के आप लोग इस फ़ोन को बाय कर सकते हो मात्र इक्कीस हज़ार रुपये में। तो दोस्तों, आप लोग इस फ़ोन को बाय करने के लिए यहाँ पर डेबिट कार्ड को भी यूज़ कर सकते हो या फिर यहाँ पर क्रेडिट कार्ड को भी यूज़ कर सकते हो। आप सभी को दोनों ही कार्ड पर फ्लैट चार हज़ार रुपये का ऑफ दिया जाएगा। तो खैर, अब मैं बात कर लेता हूँ और आप सभी को डेढ़ हज़ार रुपये का कैसे ऑफ दिया जाएगा इस फ़ोन में। देखिए, ऊपर से आप लोग यहाँ पर HDFC bank का क्रेडिट कार्ड लगाते हो तो आप सभी को और डेढ़ हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा वाला ऑफ दिया जाएगा। देखिए, कोई भी बैंक का कार्ड लगाते हो तो आप सभी को टोटल चार हज़ार रुपये का ऑफ दिया जाएगा, लेकिन आप लोग यहाँ पर HDFC bank का कार्ड लगाते हो तो आप सभी को और एक्स्ट्रा डेढ़ हज़ार रुपये का ऑफ दिया जाएगा। मतलब कि HDFC का क्रेडिट कार्ड से टोटल आप सभी को साढ़े छः हज़ार रुपये का इसका आठ एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट में डिस्काउंट दिया जाएगा। आप लोग यहाँ पर मेरी बात को समझ गए, लेकिन आप सभी को HDFC का डेबिट कार्ड पर ओनली चार हज़ार रुपये का ही ऑफ दिया जाएगा। तो इस हिसाब से आप लोग इस फोन को बाय कर सकते हो साढ़े उन्नीस हज़ार रुपये में। चार हज़ार रुपये का COD में डिस्काउंट है। ऊपर से आप लोग यहाँ पर कोई भी बैंक का कार्ड लगाते हो तो आप सभी को और चार हज़ार रुपये का ऑफ दिया जाएगा। और ऊपर से आप लोग यहाँ पर HDFC bank का कार्ड लगाते हो तो आप सभी को और डेढ़ हज़ार रुपये का ऑफ दिया जाएगा इसी फ़ोन में। तो खैर दोस्तों, अब मैं बात कर लेता हूँ कि आप सभी को इस फ़ोन को बाय करना चाहिए या फिर बाय नहीं करना चाहिए। देखिए, मेरे विचार से आप सभी को इस फ़ोन को डेफिनेटली बाय करना चाहिए, लेकिन आप लोग एक बार रिव्यू वगैरह जरूर देख लेना यूट्यूब पे जाके। मैंने बोल दिया कि आप सभी को इस फ़ोन को बाय करना चाहिए, तो आप लोग यहाँ पर मेरी बात पर मत आना, एक बार रिव्यू जरूर देख लेना अपना यूजेस के अनुसार। तो आप सभी को इस फ़ोन को क्यों बाय करना चाहिए? देखिए, सबसे पहला ये लाइट वेट के साथ आता है, दूसरा ये स्लिमेस्ट 5G phone है, जिसको एक हल्का फ़ोन पसंद है तो मेरे विचार से आप लोग यहाँ पर इस फ़ोन को बाय कर सकते हो। इस फ़ोन का वेट निकल के आता है मात्र 158 ग्राम। तो जिसको भी एक हल्का फ़ोन चाहिए, स्लिमेस्ट फ़ोन चाहिए, तो आप लोग मेरे विचार से इस फ़ोन को बाय कर सकते हो। देखिए, दूसरा खासियत क्या है, मैं डिस्प्ले के बारे में बात करूँ तो इस फ़ोन में हम सभी को देखने को मिलता है 10 बिट का 90 हर्ट्ज का फुल एच डी प्लस एमोलेड वाला डिस्प्ले। यहाँ पर डिस्प्ले भी हम सभी को बढ़िया मिलता है। 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूँ तो ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ आता है। 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, दूसरा 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा। इसमें तीसरा वही बेकार कैमरा नहीं दिया गया है 2 मेगापिक्सल का, इसमें कम से कम हम सभी को 5 मेगापिक्सल के कैमरा दिया गया है। तो ये अच्छी बात है कि हम सभी को इसमें कोई भी 2 मेगापिक्सल का तीसरा कैमरा नहीं दिया गया है। जनरली हम सभी को तीसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का ही मिलता है। मैं प्रोसेसर के बारे में बात करूं तो जिसको गेम खेलना है, गेमिंग के लिए एक फ़ोन लेना है, तो मेरे विचार से फिर भी आप लोग यहां पर इस फ़ोन को बाय कर सकते हो, क्योंकि हम सभी को इसमें मिलता है स्नैपड्रैगन का सेवन सेवन एट जी वाला प्रोसेसर। प्लस हम सभी को इस फ़ोन में भर भर के 5G बैंड दिया गया है, मतलब कि इस फ़ोन में हम सभी को 12 5G बैंड का सपोर्ट देखने को मिलता है। प्लस ये फ़ोन बयालीस सौ पचास एम एच बैटरी के साथ आता है, प्लस थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग। हाँ, मैं मानता हूँ कि इसमें हम सभी को थोड़ा सा कम बैटरी देखने को मिलता है, लेकिन ये एक लाइट वेट फ़ोन है और ये स्लिमेस्ट 5G phone है। आप लोग यहाँ पर ये बात ज़रूर अपने ध्यान में रखना।
प्लस इस फोन में हम सभी को साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट देखने को मिलता है। मतलब कि देखिए इस फोन में आप सभी को सारा बेस्ट फीचर्स मिलने वाला है। बीस हज़ार के हिसाब से या फिर साढ़े उन्नीस हज़ार रुपये के हिसाब से देखें तो आप सभी के लिए ये एक अच्छा मौका हो सकती है और ये बेस्ट फ़ोन हो सकती है। बहुत लोग पूछते हैं कि बीस हज़ार रुपये के आसपास हम सभी को एक बेस्ट 5G फ़ोन बताओ, तो अभी आप लोग इस फ़ोन को बाय कर सकते हो। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक करना, इस चैनल को सब्सक्राइब करना और हाँ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलना। तब तक के लिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।